नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है Computer Basic Gyan के अंदर। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे how to insert text box in M S Excel. M S Excel में Text Box कैसे Insert करें, आज इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, मेरे पास एक टेबल है जिसमें कुछ स्टूडेंट्स के मार्क्स हैं। अगर मैं ये चाहूँ कि यहाँ पर मुझे एक, आ, मैं एक बॉक्स में एक टाइटल डाल दूँ कि ये कौन से क्लास के बच्चों का और कौन से टेस्ट का ये मार्क्स हैं, या फिर मैं इसके बॉटम में, तो इसके लिए हम लोग Text Box का यूज करते हैं और वो Insert Tab में जाना है आप लोगों को, Text Box पे क्लिक करना है। जैसे ही Text Box पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कर्सर, जो माउस का कर्सर पॉइंटर है वो चेंज हो गया है। आप माउस का लेफ्ट बटन होल्ड करके इसको ड्रैग करके और बना लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए मुझे इस टेबल के रिगार्डिंग कुछ भी हेडिंग डालनी है, वो मैं इसमें पेस्ट कर दूंगा यहाँ पे। अब मान लीजिए जैसे ही मैं इसको यहाँ बॉर्डर पे जा रहा हूँ, ये इसका पॉइंटर चेंज हो जा रहा है कर्सर का, तो आप इसको लेफ्ट बटन को होल्ड करके आप इसका पोजीशन चेंज कर लिए, टॉप में ले जा सकते हैं, बॉटम में लाना तो बॉटम में ले जा सकते हैं, ठीक है। कलर चेंज करना है टेक्स्ट का तो यहाँ से हम कलर चेंज कर सकते हैं टेक्स्ट का, ठीक है। मान लीजिए इस Text Box के बैकग्राउंड लगाना है मुझे, तो यहाँ से मैं इसका बैकग्राउंड लगा दूंगा, जो भी मुझे अच्छा लग रहा है वो, ठीक है। और मान लीजिए टेक्स्ट मुझे सेंटर में करना है तो हॉरिजॉन्टल ये हो जाएगा सेंटर में, वर्टिकल करना हो तो यहाँ से हो जाएगा। अब मुझे मान लीजिए इस बॉक्स का जो साइज है वो और इंक्रीज करना है तो यहाँ से कर लीजिए आप, यहाँ से कर लेंगे। तो अब मुझे इस टेबल को देख के लग रहा है कि ये क्लास टेंथ के बैच ए के इंटरनल टेस्ट वन के मार्क्स हैं। तो इस प्रकार से आप आ, कोई भी हेडिंग्स हैं या कोई टेबल के रिगार्डिंग उसका आ, टाइटल है वो आप Text Box लेके उसमें Insert कर सकते हैं एमएस एक्सेल में, ठीक है। और यहाँ पर एक ऑप्शन और भी दिया हुआ है, अगर आपको टेक्स्ट वगैरह जैसे इसमें रोटेट टेक्स्ट अप करना है या रोटेट टेक्स्ट डाउन करना है तो इस प्रकार से भी इसमें हो जाता है। वर्टिकल करेंगे और वापस ये आप इस प्रकार से इसमें कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये ऑप्शन भी अवेलेबल है। तो आप लोगों को अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।